सरुकार मुझेली में कालेक्टरेक इंडिश पना रूथी पहला आत्मरक्षा प्रस्दक्षर कारेक्रम का क्या गया आयोजन कोर्बा शहर को नश्यामुक्ट बनाने का भियान पुलिस चला रहे रन फॉर निजात अभियान नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी यादव वक्त हो चुका 36 गड़ की खबरों का रूप करते हैं खबर के ओर मुंगेली में कलेक्टरेटर राहूल देव के निर्दिश पर पथरियां SDM प्रिया गोयल ने एक अनूठी पहल की शुरुवात की जिसमें राजिव गांधी युवा मेतान के कलब के माध्यम से पथरिया ब्लॉक के 37 ग्राम बंचायतों में आत्मरक्षा प्रस्रक्षड कारेक्रम का आयूजन किया जा रहा है बतादे कि ग्रामिड यूतियां वह महिलाये चिटाकशी छेरचाड अभधिता वह घरेलू हिंसा के आसानी से शिकार हो जा रही है महिलाओं को आत्मरक्षा की ट्रेनिंग दी जा रही है हमारे पास सो कलब हैं पथरिया सब्रिविजन में और उनमें 25 पचिस हजार उपे की राशी हमको प्राप्त हुई थी शाषन से विभिन प्रकार की गतिविदियों के लिए इसी राशी में से कुछ राशी का अत्यंत आवश्यक है इसको लेकर भाशपा नेता ब्रजमोहन अग्रवान ने कॉंग्रेस नेता मुहमद अर्फान सिद्धिकी को प्रशासन से जल्द से जल्द गिरफतार कराने की बात कही और कहा कि यदि प्रशासन गिरफतारी नहीं करता है तो वो स्वेम भाशपा प्रत्रकारों के साथ कामुन नहीं है पुरे 36 गहरं में पत्तरकारों के साहत में कांग्रेसके लोग मारपीट कर रहा है धमकी दे रहे हैं। उनके खिलाब समाचार छापते हैं तो उनके खिलाब थाने में भी रिपोर्ट लिखाते हैं जब पत्रकार ने रिपोर्ट लिखाई तो उसके ओपर कारवाई करने के बजाए और काउंटर केस बना कर सरकार के दबाओं में गुंडागरी करना ये पत्रकारिता की स्वतन्चता के ओपर में हमला है कोर्बा में बढ़ते सरक हासों पर रोक लगाने को लेकर जीले के पुलिस इन दिनों काफी गंभीर हो गई है और रात्री काली जाच अबियान चला कर यातायात नियमों का उलंगन करने वाले वाहनों चालकों के खिलाफ करी कारेवाही की जा रही है पुलिस का मानना है कि नशे में वाहन चलाने के साथ ही ओवर स्पीडिंग के कारण हासे अधिक होते हैं यही वज़ा है कि जाच अबियान चला कर वाहन चालकों को हिदायत देने के साथ ही उनके खिलाफ चालान कारेवाई की जाएगी कोरबा शेहर को नशा मुक्त बनाने की दिशा में पुलिस द्वारा काफी प्रयास किया जा रहा है नजात अबियान चला कर पुलिस द्वारा लोगों को जागरू करने का काम किया जा रहा है इसी कड़ी में शेहर में रन फोर निजात का आयूजन किया गया जिसमें पुलिस और जीला प्रशासन के अधिकारे विभिन एंजियो समीत स्कूल और कॉलिश के छात छात्राओं ने हिस्सा लिया और सडकों पर दोर लगा कर लोगों से नशे के खिलाब जागरू किया गया इस दोरान कलिक्टरे ने कहा कि इस अभियान से जुड़कर लोग नशे के खिलाफत कर रहे हैं और लोगों को जागरू करने की दिशामी अपनी जिम्मेदारी समझ रहे हैं जिले में हम लोग आवायद जो नसा है चाहे ड्रक्स नार्कोटिक्स हो आवायद सराव उसके खिलाप एक निजात अभ्यान चला रहे हैं जिसमें बड़ी संख्या में कारवाईया तो हम लोग करी रहे हैं जन जागरोता के आईजन भी के जना आज उसी क्रम में एक निजात रन नसे के खिलाप एक जुट हो रहे हैं और इसके खिलाप हम लोग आने वाले समय में लड़ाई और तीज करेंगे कोरवा पुलीस प्रशावशन के दौरा जो नार्कोटिक्स ड्रग्स इस तरह के जो अवैदन से हैं उससे मुक्ति दिलाने के लिए जागरोता के लिए सतत कारकन के जा रहे हैं उसी के तहताज निजात बैनर के तत्वावधान में यहां पर एक जागरोता कारकम आवजित के आगया है जिसमें सहर के सभी गन्मान नागरिक गन सभी संस्थाओं से जुड़े हुए लोग बहुत सारे एंजियोज के लोग जो प्रगतिसील बुद्धी जीवी वर के उसके बाद एक छुटी सी दोड़ का भी आवजिन किया जिसमें सहर के सभी लोग ने बहुत ही जोस्थ से उत्साह से भाग लिया राशपूर में सर्व ब्रामः समाज पटना एकाई और पुलस्थाना पटना के द्वारा जरूरत मंदों को कंबल चादर बाटा गया सर्व ब्रामः समाज पटना मंदल के ध्यक्ष के द्वारा सही तुरूप से अती पिश्रावर्ग रास्टपती के दतक पुत्र कहे जाने वाली पंडो जंजाती के लोगों को कंबल चादर और बच्चे को चॉकलेट बाट कर जाग रूप किया गया गुर्बा में रेत माफियाओं का आतंग इतना बढ़ गया है कि इनके द्वारा खुदाई के कारण यहां की कबरों का स्थित्व खत्म हो गया है जिसको लेकर आसपास के लोगों ने बताया यहां से खरीब 30 से 40 कबर गायब हो चुकी है रात मेरीत माफियाओं का मिला लगता है जो सुबह तक चलता है जिम्मिदार लोग मौन साथ ही बैठे हैं अभी अन्या जिले के सहरी चेत्र और आसपास के में अवैद परिवान की बहुत सारे सिकायत में मिल रही थी इसमें हम लगातार कारवाई करते हुए विगत तीन महा में लगबग सवसे अधिक प्रक्रण दर्ज की हैं लगातार हमारी टीम भी इसमें कारवाई कर रही है अभी जो जगह जहां से अधिक परिभन की सिकायते मिलती हैं वहाँ पर दो पालियों में हमने टीम को गठत करके उनका जबती नामा करते हैं जहां से निकल रहे हैं फिर उसकों लोग अपने खनी जजनियम के तरह कारवाई कर रहे हैं यह रेट घाटे भीया सबसे पहली और रेट घाटला बंद करे हुए छै महिनल ज्यादा होगे जो कर नाका है नाका टूटे पड़े हैं रात के राद भरे माले बालू चोरी हो थे अदिन भर बालू चोरी हो थे जहां तक देखा था नेक सबाराव मेरे खड़े रहे आएकर अभी मोरकर सिकायत है से कुछ पीडित परिवार वन बताएं कि बहुत दिन पहली हम अनों कर अपन परिवार ला मिठी दे रहें आज व परिवार के जो सदस्य जे मिठी दे वायरी सो गाया भेव कर ले नमस्कर मैं हूँ आलो क्यादा आप देख रहे हैं प्राइम टिवी कोर्बा जीला कोर्बा के हजद्यों नदी के किनारे चीता मड़ी इस्ति समसान घाट में हम यहां पहुंचे हुए हैं रात होते ही कबर से लाज तो बहार निकलती है पर वापस नहीं आती क्या है इसका रहस्य तांत्र मंत्र या विद्या आईए जानते हैं के लोगों से क्या बोलते हैं कि पिता जी का मौत कैसे हुई तो हम लोग के में प्रथा था कि समाधी देने का और समाधी देने के प्रांथ हमें हर साल उसके पुजापाट करते थे तो आज की देट में तो गवर ही गायब हो गया है पुजापाट किस्का है हिंदू में एक पर सब्सक्राइब कर दो कहा गया कि मैं उसको बोला गया कि यह काम मत करो में करूंगा मेरे तुम क्या कर लोगे क्या करते हैं राद भर दारूर पीते हैं मट में सब सिस्टी सी फिकाया हुगा था महां पर तीस से चारिस कपर अभी कई गिरने के अधर में हैं और विखत गिर जाएंगे ऐसा लग रहा है वहां पर सद्धामि अलिए अपना एक अपना सुभाज करके है दो तीन चार यहां पर पर चोरी पकड़ाया हुआ है जो कि यह रेधाट बंद रेधाट बंद है इसके बाद बंद होने के बाद दिन लोग चोरी करते थे रात बर हमने कई सब्सक्राइब करने वाली बात है करण घाट पर मौजुद लोगों के कब्र गायब होने लगी है बताया जा रहा है कि लगबक 30 से 40 कब्र गायब हो चुके हैं उन्हें भी प्रसासन से इस दिसा में कड़ी सी कड़ी करवाही करने की मांग की गई है केमरमेन मानस के साथ आलो क्यादाव की रिपोर्ट खबर जांजगीर चापा से है जहां पिक्निंग मराने गए आठ दोस्तों में से दो दोस्त पानी के तेजबाहों में हस्देव नदी में बह गए थे और जिनके रेस्क्यू के लिए बिलासपूर से SDRF की टीम और जांजगीर के गोता खोरों और अस्थानिय मच्छुआरों की मदस से 26 घंटे बाद एक छातर का शव बरामत किया गया है वहीं दूसरे के शव के तलाश की जा रही है खवर शक्ती से है जिसके अंतरगत आने वाले नगर पंचाइट डवरा के पुर्व अध्यक्ष अनिल चंद्रा द्वारा नगर पंचाइट में हो रहे भ्रास्टाचार को लेकर साथ सूत्री मांगो को लेकर धाने पर बैठे हुए थे यह धारना 14 दसंबर से शुरू हुआ था और आज दिनांक 12-24 को अधिकारियों के विद्वत करिवाई करने के आश्वासन पर धना समाप्त कर दिया गया है पतादे कि इस आंदोलन का नगर बैफारीं ने नगर बंद करने के समर्थर में बेकिया आज धने के आठ कमे दिन अधिकारियों के द्वारर सभी मांगो पर विद्वथ जाँच कराने के आश्वासन पर धना प्रदेशन वाच्टाचा जाम के आश्वासन पर समाप्त कहा मेरे दिवारा दिनांग 14 तारिक कुस्त से साथ सूतरी मान को लेकर धर्नपर दर्शन पर मेठा गया था जिसमें से पांच काम का जाच हो चुका है जिसमें दो कार्य बचा है रोड और नाली का जिसको तसिल्दार साहब और तियाई साहब के द्वारा समझाईज दिया गया है कि बिश दियो यस के भीतर कार्य रोड बनाने का और नाली बनाने का कार्य प्रारंब हो जाएगा अगर नहीं होता है तो नगरवासी और मेरे द्वारा उग्रा अंदोलन किया जाएगा और चक्का जाम की जाएगी निदेशन पर पूर्व अज्यकश श्री अनील चन्दरा के दोरा सिकायद के संबंद में आधरणी एश्डीय मैडम के दोरा जाच दल का गठन किया गया था जिसमें जाच की कारवाई अंतिम पड़ाव पर है और जाच के देखते हुए श्री अनील चन्दरा जी को मेरे औ आपके जीन जीन मुद्धों पर अंदोलन किया जा रहा है उसको समाप किया जाए हम विधी पुर्वक और तत्यों को लेके आपके बिंदों का जाच की जाएगी चाटर्सकड मुख्यमंत्री भूपेश भगेली भगवा पर विवादित बयान करसिया से संग्राम चिड़ गया है मुख्यमंत्री के बयान को लेकर बजरंग दल कारेकरता ने बस स्टेंट पर पुलिस की मौझूद्गी में मुख्यमंत्री का पूतला देहन किया गया इसी बीच पुलिस ने बजरंग दल कारेकरताओं से मुख्यमंत्री का पूतला छी लिया और बजरंग दल कारेकरताओं में चमकर मुख्यमंत्री के खिलाफ नारे बाजी करते रहे जिली में रेट के अवैद कारोबारियों के होसले बुलंदर रेट माफिया राजिम शित्की नदियों से अवैद उतकनन के खारोबार इंको अंजाम देने में लगे हैं तो वहीं लम्मे सबैसे रेट की खुदाई कर परिवाहन करने से आक्रोशित ग्रामिडों ने महिला पंचायत प्रतिनीदियों के साथ कलेक्टरेट को लिखित में शकायत करते हुए अवैद उत्खनन पर रोक लगाने का ग्यापन दिया गया था जिस पर खनेज वभा के द्वारा कारेवाई करते हुए अवैद खनन करने वाली चैन माउंटिन मशीन को सील किया गया है तो वहीं अवैद उत्खनन करने वालों के खिलाफ एफाई यार्ट दजकर बड़ी कारेवाई करने के संकेत भी दिये गये हैं को खराब हो रहा है स प्रतिनिदीव पसित नहीं है बलकि स्विक्री छेत्र से अन्यत्र मसीन को चुपाया गया है जिसको हमने सील किया गया है आज कर लिए इस हत्रसगर की खबरों में बस अतना ही देश दुनियां की तमाम खबरों के देखते रहें प्रागिवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुगार